गार्डन क्यों ज़रूरी है? क्यों हम इतनी मेहनत करें? क्यों हम अपना इतना टाइम स्पेयर करें इस चीज़ के लिए? क्या ज़रूरी है? क्या इससे हमें कुछ मिलता है? तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस यूट्यूब चैनल पर। और आज बात करेंगे इसी के बारे में कि हमें gardening क्यों करनी चाहिए और क्यों ज़रूरी है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चलिए फिर मैं बिना देर के शुरू करता हूँ। तो क्या होता है ना दोस्तों जी कि आजकल का जो शेड्यूल है, जैसे मैं अगर अपनी बात करूँ तो मेरा अभी जो लास्ट वीक था वो बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक था और आज संडे है तो आज मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ बैठ के अपने गार्डन में। क्या होता है कि जब आपका समय बहुत हेक्टिक चल रहा होता है या इवन नॉर्मल चल रहा होता है, आपको एक इंसान इस तरीके से डिज़ाइंड है ना कि उसको कुछ चाहिए होता है, उसके कुछ अपने प्लेस होते हैं जहाँ वो लाइक बैठ पाता है, वहाँ पे बैठना पसंद करता है, वहाँ पे जाना पसंद करता है। बस वो प्लेस ही अपने आप में बहुत कुछ कहता है। इसकी ज़रूरत होती है, सबको होती है। आप चाहे स्टूडेंट लाइफ में हो, चाहे बैचलर लाइफ में हो, या चाहे आप शादीशुदा हो, या आप थोड़ा सा ओल्डर एज की तरफ मूव कर रहे हो, फोर्टीज़ में एंटर कर रहे हो। तो दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि लाइफ एक सफ़र है। अब सफ़र है तो मंजिल भी होगी। मंजिल तो आपको पता ही है, the death is ultimate truth. उसके बाद हमारा एक नया डेस्टिनेशन होगा और नए सफ़र पे निकलेंगे। तो जो भी हमारा ये इंसान रूपी शरीर है, ये एक सफ़र पे है और हम सब सफ़र में। और सफ़र में तो आप जानते हो कि अगर सफ़र को एंजॉय करते चलो तो डेस्टिनेशन भी खूबसूरत लगता है। लेकिन अगर हमने सफ़र एंजॉय नहीं किया तो हमारा डेस्टिनेशन हमें पर बहुत भद्दा लगता है, बहुत बेकार लगता है। वहाँ पहुँच के हमें लगता है कि what will I do now, और उसका कोई हमें सिग्निफिकेंस या इम्पोर्टेंस नहीं लगती। ऐसा लगता है कि क्योंकि जब भी आप कहीं किसी डेस्टिनेशन पे पहुँचते हो तो आप पीछे मुड़ के देखते हो, और पीछे मुड़ के देखते हो तो आपको दिखता है आपका गुजरा हुआ सफ़र जो जिस पे आप चल के आए हो। और तो अब जब हम इस सफ़र पे चल ही रहे हैं तो क्यों ना हम इसको इतना खूबसूरत बनाएं, इतना पीसफुल बनाएं, इतना सुंदर बनाएं कि जब हम पीछे मुड़ के देखें तो ऐसा लगे कि हाँ यार चले हैं हम, हाँ जिए हैं हम। तो कुछ इस तरह से ही है। तो gardening इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप अपने हेक्टिक टाइम से, हेक्टिक शेड्यूल से या अपने एक रेगुलर काम से एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, पंद्रह मिनट का, एक घंटे का, दो घंटे का, एक दिन का, दो दिन का, जैसा आपका आपको लाइक अलाउ करता है आपका काम, आपकी जिम्मेदारियां, आप वहाँ जाके बैठो। और गार्डन क्या है ना, एक ऐसी एक्टिविटी है जिसको आप छोटा सा पौधा लगाते हो, बड़ा होते हुए देखते हो, बहुत खुशी मिलती है आपको। और यही एक चीज़ है जो आपको उस तरह से जोड़ देगी कि आपको वहाँ बैठना हमेशा अच्छा लगेगा।
और ऐसे ही छोटे छोटे आपके सफ़र में आप इतनी मेमोरी क्रिएट करते जाओगे, उसको भी बड़ा करते जाओगे और आपको लगेगा कि हाँ यार, ये मैंने किया है। और हाँ, अगर आप gardening कर रहे हैं तो आप अपना कुछ एक ऐसा पोर्टल ज़रूर बना लें, कुछ लाइक फेसबुक पेज बना लें, इंस्टाग्राम पेज बना लें, जहाँ पर आप अपनी मेमोरी को लाइक अपलोड कर सकें। इसलिए नहीं है कि आपको उस पेज से कुछ अचीव करना है, लेकिन जब आप पीछे मुड़ के देखेंगे तो आपके आपके पास होगा आपका सफ़र जो आप उस gardening गार्डन के थ्रू चले हैं। तो बस दोस्तों यही था। और जब मैंने बोला ना कि कुछ प्लेसेस होने चाहिए जहां आप बैठ के अपना अपना वक्त अपने तरीके से बिता सको, तो गार्डन में बी the one. और ऐसे बहुत सारे आप ढूंढ सकते हैं तरीके जिससे आप अपने सफ़र को एंजॉय कर सकते हैं। मुझे आज इतना ही कहना था और मैं आज के लिए लेता हूँ विदा। आपसे मिलूँगा अगले वीडियो में, करेंगे कुछ और बातें, कुछ इंटरेस्टिंग, कुछ गार्डन की और कुछ पौधे के बारे में। और हाँ, गार्डन में मैंने बहुत सारे चेंजेस किए हैं, आपको बहुत ही जल्दी मेकओवर वीडियोज़ अच्छे अच्छे देखने को मिलेंगे, टूर देखने को मिलेंगे, सर्दियों के फ्लावर वाले अच्छे अच्छे वीडियोज़ देखने को मिलेंगे। तो जुड़े रहिए इस चैनल से और स्टे ट्यून्ड। एंड आप लोगों का मुझको इतना सारा प्यार एंड सपोर्ट देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much, bye bye.